नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आगामी खेल प्रतियोगिताएं, जो प्रतियोगिताएं आने वाली हैं और कुछ प्रतियोगिताएं रिसेंट में कंप्लीट हुई हैं, तो उन पर भी हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है, तो वीडियो को बहुत ही अच्छे से बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों का बत्तीसवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो देखिए जितने भी आगामी खेल प्रतियोगिताएं हैं उनमें हमें तीन चीज़ें याद रखना है। एक तो उसका संस्करण कौन सा है, ठीक है, और दूसरा कहाँ आयोजित किया जाना है मतलब वो स्थान, और तीसरा सन कि कब आयोजित किया जाना है, ठीक है। तो ओलंपिक खेलों का बत्तीसवां संस्करण आयोजित किया जाएगा टोक्यो में, और कब आयोजित किया जाएगा तो ये आयोजित किया जाएगा 2020 में, ठीक है। इसके बाद आता है तैंतीसवां संस्करण, तो तैंतीसवां संस्करण आयोजित किया जाएगा पेरिस में, ठीक है। और कब आयोजित किया जाएगा तो ये किया जाएगा 2024 को, हर चार साल बाद किए जाते हैं। अच्छा, चौंतीसवां संस्करण कब कहाँ आयोजित किया जाएगा तो ये किया जाएगा लॉस एंजल्स यानी कि अमेरिका में, ठीक है। और कब किया जाएगा तो ये किया जाएगा 2028 में। अच्छा, इसके पहले जो 2016 में ओलंपिक खेल आयोजित किए गए थे वो कहाँ किए गए थे? रियो डी जेनेरो यानी कि ब्राज़ील में। और वो कौन सा संस्करण था तो वो कौन सा था? इकतीसवां, ठीक है। तो यहाँ पर हमने चार फैक्ट देखे हैं और चार में से कोई भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हमने देखा कि संस्करण कौन सा है, कहाँ पर आयोजित किए जाने हैं, ठीक है। तो सभी फैक्टों को आप बिल्कुल आसानी से याद रखें, आप चाहें तो इनको नोट डाउन भी कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो देखिए चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक आयोजित किए जाएंगे बीजिंग में, जो कि कहाँ पड़ता है? चीन में पड़ता है। कब आयोजित किए जाएंगे तो ये किए जाएंगे 2022 में, ठीक है। अच्छा, इसके पहले तेईसवें शीतकालीन ओलंपिक कहाँ आयोजित किए गए? तो तेईसवें किए गए थे प्योंगचांग दक्षिण कोरिया में, और कब किए गए थे? 2018 में, हर चार साल में होते हैं, ठीक है। और इसके बाद पच्चीसवें ओलंपिक कहाँ पर आयोजित किए जाएंगे शीतकालीन? तो ये आयोजित किए जाएंगे पेरिस में, ठीक है। और कब आयोजित किए जाएंगे तो ये किए जाएंगे आपके 2026 में। पच्चीसवें शीतकालीन ओलंपिक 2026 में पेरिस फ्रांस में आयोजित किए जाएंगे। देखिए यदि आप चाहें तो इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं, सभी फैक्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर थर्ड क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल यानी कि कॉमनवेल्थ खेलों का आगामी आयोजन किस देश में किया जाएगा? देखिए जो कॉमनवेल्थ खेल हैं इनका आगामी आयोजन किया जाएगा आपका बर्मिंघम यानी कि इंग्लैंड में, ठीक है। और ये इसका कौन सा संस्करण रहेगा तो ये इसका बाईसवां संस्करण है, ठीक है। इसके पहले इसका जो इक्कीसवां संस्करण था ये आयोजित किया गया था आपका कोल्ट कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। और कब आयोजित किया गया था? 2018 में आयोजित किया गया था। ये भी हर चार साल बाद होते हैं, ठीक है। अच्छा, कॉमनवेल्थ खेलों का पूछा जाता है कि शुरुआत कब से हुई, तो इसकी शुरुआत हुई थी 1930 से। और कहाँ से हुई थी ये भी पूछा जाता है, तो कनाडा से इसकी शुरुआत हुई थी 1930 से, ठीक है। तो नंबर चार क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। हम कई सारे फैक्टों को समझेंगे। हाल ही में संपन्न आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 मैच की मेजबानी किस देश ने की? अभी क्रिकेट वर्ल्ड कप खत्म हुआ है और इसकी मेजबानी इंग्लैंड और वेल्स दोनों देशों ने संयुक्त रूप से की थी। कौन सा संस्करण था? तो ये था बारहवां संस्करण, ठीक है। और इसके बाद जो तेरहवां संस्करण होना है वो कहाँ होना है? अपने देश भारत में, ठीक है। और कब होना है? ये होना है आपका 2023 में। और आशा है कि ये वर्ल्ड कप हमारे हाथों में आए, हमारा देश ही जीते, ठीक है। अच्छा, पहली बार क्रिकेट वर्ल्ड कप की शुरुआत कब से हुई थी? तो 1975 से हुई थी, ठीक है। और हम पहली बार वर्ल्ड कप कब जीते थे? तो उन्नीस सौ तिरासी में जीते थे, ठीक है। उस टाइम कप्तान कौन थे? कपिल देव थे। और दूसरी बार हम वर्ल्ड कप कब जीते थे? तो 2011 में जीते थे। उस टाइम कप्तान कौन थे? तो हमारे एम एस धोनी जी थे उस टाइम कप्तान, ठीक है। अच्छा, जो हाल ही में क्रिकेट वर्ल्ड कप संपन्न हुए हैं 2019 में, इसके रिलेशन में कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने लिखे हैं, तो इनको आप जरूर समझ लीजिए, यहाँ से एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 30 मई से लगाकर 14 जुलाई 2019 तक चला है, ठीक है। कुल 46 दिन चला है और इसमें टोटल कितने मैच खेले गए हैं? 48 मैच खेले गए, ठीक है। कोई भी फैक्ट पूछा जा सकता है, तो आप एक नज़र मार लीजिए ताकि एग्जाम में आपको ये फैक्ट याद आ सकें। 46 दिन चले और कुल 48 मैच खेले गए, ठीक है। इसका ऑफिशियल सॉन्ग कौन सा था? स्टैंड बाय इसका ऑफिशियल सॉन्ग था, ठीक है। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 का पहला मैच द ओवल, जो कि कहाँ पड़ता है? लंदन में। स्टेडियम का नाम है द ओवल, ठीक है। स्टेडियम में इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका के बीच में खेला गया था, ठीक है। पहला मैच किस स्टेडियम में खेला गया और किस किस के बीच खेला गया? नेक्स्ट फैक्ट है इसका, आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 फाइनल मुकाबला लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड लंदन में, ये भी स्टेडियम कहाँ है? लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड स्टेडियम है लंदन में, ठीक है। न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच में खेला गया था, जिसमें इंग्लैंड विजेता रहा था और न्यूजीलैंड क्या रहा था? उप विजेता रहा था, ठीक है। तो पहला मैच और ये अंतिम मैच जो कि फाइनल हुआ था, इनके ग्राउंड और किस किस के बीच में मुकाबली हुई हमें याद रखना है। कुल कितनी टीमों ने हिस्सा लिया था? तो 10 टीमों ने हिस्सा लिया था, ठीक है। और भारतीय टीम के कप्तान कौन थे? तो यहाँ पर विराट कोहली जो है भारतीय टीम के कप्तान थे। और जो विजेता टीम रही थी इंग्लैंड, उसके कप्तान कौन थे? योन मार्गन उसके कप्तान थे, ठीक है। उपविजेता टीम रही थी न्यूजीलैंड, इसके कप्तान कौन थे? तो केन विलियमसन इसके कप्तान थे। और जो केन विलियमसन है इनको क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 का प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट घोषित किया गया है, ठीक है।
और वर्ल्ड कप 2019 का मैन ऑफ द मैच किसे घोषित किया गया है? तो मैन स्टोक्स को। ये भी कहाँ के खिलाड़ी हैं? ये इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट फैक्ट देख लेते हैं। सेमीफाइनल में भारत का मुकाबला किसके साथ हुआ था? तो न्यूजीलैंड के साथ हुआ था और ये मैच हम दुर्भाग्यवश हार गए थे। अगला फैक्ट है, सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो पूरे क्रिकेट वर्ल्ड कप में जो अभी हुआ है उसमें रोहित शर्मा ने सर्वाधिक रन बनाए हैं। कितने बनाए हैं? 648 रन बनाए हैं, ठीक है। सर्वाधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो माइकल स्टॉक ने सर्वाधिक विकेट लिए हैं पूरे वर्ल्ड कप में, ठीक है। कहाँ के हैं? ऑस्ट्रेलिया के हैं और टोटल 27 विकेट लिए हैं। नेक्स्ट फैक्ट है, world cup cricket world cup the Indian challenge एक पुस्तक है, ठीक है। इसके लेखक कौन है? तो आशीष रे इसके लेखक हैं। ये पुस्तक पूछी जाएगी, ठीक है। इसमें ये वर्णन किया गया है कि जो हमारे दो हज़ार उन्नीस सौ तिरासी में क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था उसमें इंडिया की क्या कंडीशन थी, 2011 में क्या कंडीशन थी और इस टाइम क्या कंडीशन है, तो ये आशीष रे ने लिखी है। नेक्स्ट फैक्ट, अगला फैक्ट है, वर्ल्ड कप 2019 के सबसे युवा खिलाड़ी कौन है? मुजीबुर रहमान। कहाँ के हैं? अफगानिस्तान के हैं और इनकी एज कितनी थी? 18 वर्ष थी, ठीक है। अगला फैक्ट है, वर्ल्ड कप 2019 की एक पारी में सर्वाधिक 17 छक्के लगाने का रिकॉर्ड किसके पास है? तो ये है योन मार्गन के पास, ठीक है। और योन मार्गन कहाँ के थे? तो जो विजेता टीम रही हमारी इंग्लैंड, उसके कैप्टन थे, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट हमने देखे। अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर पांचवा, राष्ट्रीय खेलों का छत्तीसवां संस्करण भारत के किस राज्य में आयोजित किया जाना है? तो राष्ट्रीय खेलों का छत्तीसवां संस्करण गोवा में आयोजित किया जाना है, यानी कि जो डी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, गोवा की राजधानी क्या है? पणजी है, सभी लोग जानते हैं। और पूछा जाता है कि पणजी किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो मांडवी नदी के किनारे पणजी बसा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप 2021 में होना है, इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका आयोजन किया जाएगा न्यूजीलैंड में, यानी कि जो सी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सात क्वेश्चन है, चैंपियन ट्रॉफी का नौवां संस्करण किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो चैंपियन ट्रॉफी का नौवां संस्करण आयोजित किया जाएगा अपने देश भारत में, ठीक है। और कब किया जाएगा? तो ये किया जाएगा 2021 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर आठ क्वेश्चन है, फीफा वर्ल्ड कप का बाईसवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो देखिए फीफा वर्ल्ड कप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसका बाईसवां संस्करण होना है कतर में, और कब होना है? तो 2021 में इसका बाईसवां संस्करण होना है, ठीक है। अच्छा, जो इसका तेईसवां संस्करण है ये भी इम्पोर्टेंट है, क्यों है? क्योंकि इसकी मेज़बानी तीन देश करेंगे। जो तेईसवां संस्करण है इसका आयोजन 2026 में किया जाएगा और तीन देश इसकी मेज़बानी करेंगे। कौन-कौन से? पहला रहेगा आपका अमेरिका, दूसरा रहेगा आपका मैक्सिको और तीसरा रहेगा आपका कनाडा, ठीक है। तो तीनों हमें याद रखना है। अच्छा, इसका जो इक्कीसवां संस्करण इसके पहले आयोजित किया गया था वो कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो वो आयोजित किया गया था रूस में, ठीक है। तो इक्कीसवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया था? रूस में आयोजित किया गया था। देखिए, चूंकि फीफा वर्ल्ड कप इंपॉर्टेंट है तो फीफा का हमें फुल फॉर्म भी पता होना चाहिए कि फीफा का फुल फॉर्म क्या होता है? ठीक है, तो फीफा का फुल फॉर्म होता है फेडरेशन इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1904 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। नंबर नौ क्वेश्चन है, हाल ही में फीफा महिला वर्ल्ड कप 2019 का आठवां संस्करण कहाँ पर संपन्न हुआ है? तो ये संपन्न हुआ है फ्रांस में। ठीक है, अच्छा, इसमें विजेता टीम कौन सी रही थी? अमेरिका इसमें विजेता टीम रही थी। और अमेरिका ने किसको हराया था? तो अमेरिका ने नीदरलैंड को हराया था। ठीक है, तो उपविजेता टीम कौन सी रही थी? नीदरलैंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर दस क्वेश्चन है, तेरहवें दक्षिण एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो तेरहवें दक्षिण एशियाई खेलों का आयोजन किया जाएगा काठमांडू में। और काठमांडू कहाँ पर है? नेपाल में। यानी कि जो इसका ए ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर ग्यारह क्वेश्चन है, उन्नीसवें एशियाई खेलों का आयोजन 2022 में किस देश में किया जाएगा? तो देखिए उन्नीसवें एशियाई खेलों का आयोजन किया जाएगा झांगजू में, जो कहाँ पर पड़ता है? चीन में। और कब किया जाएगा? तो 2022 में किया जाएगा। ठीक है, अच्छा, इसके पहले इसके बाद जो आना है आपका बीसवां एशियाई खेल, ये कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो ये किए जाएंगे आपके नगोया जापान में। और कब आयोजित किए जाएंगे? तो 2026 में आयोजित किए जाएंगे। इसके पहले यानी कि उन्नीसवें के पहले जो अठारहवें एशियाई खेल आयोजित किए गए थे, ये किए गए थे 2018 में। ठीक है, और कहाँ पर आयोजित किए गए थे? जकार्ता इंडोनेशिया में। ठीक है, तो इतने फैक्ट आप इसके संबंध में याद रखें। नंबर बारह क्वेश्चन है, क्रिकेट एशिया कप 2020 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो क्रिकेट एशिया कप 2020 का आयोजन किया जाएगा पाकिस्तान में। ठीक है, यानी कि जो बी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, विश्व कप मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका आयोजन किया जाएगा अपने देश भारत में। ठीक है, तो इम्पोर्टेंट है चूंकि भारत में आयोजित होना है, तो जो ए ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना, अपने मित्रों के साथ अपने स्टडी ग्रुप में इसको शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना, ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। और यदि चाहते हैं आप अभी आप इस प्रकार के वीडियो देखें तो हमारी प्लेलिस्ट भी आप विजिट कर सकते हैं। और कोई भी कमेंट हो, कोई भी सुझाव हो तो वो भी आप हमें ज़रूर बताएं। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली।